नमस्कार, आदाब और सत श्री अकाल। मैं हूं चेतना GetMyHarvest से, और जैसा कि आप देख सकते हैं garden इस वक्त फूलों से भरा हुआ है। तो एक garden tour तो बनता है। ये video मेरे garden के टूर पर है, मेरे साथ बने रहिए। शुरुआत करने से पहले मैं आपसे पूछना चाहती हूँ कि क्या आपने GetMyHarvest को सब्सक्राइब किया है? अगर किया है तो बेल आइकन पे भी क्लिक कर दीजिए, और अगर सब्सक्राइबर नहीं है तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पे क्लिक कीजिए, क्योंकि gardening की बहुत मज़ेदार वीडियोस हैं इस चैनल पर। तो garden में क्यारियों में सबसे ऊंचे लगे हैं डेलिया, फिर उसके बाद लगे हैं ग्लैडियोलस। ये देखिए यहाँ पिंक वाला है और इधर पीछे एक पीला है। फिर है जेरेनियम्स, फिर डॉग फ्लावर्स और फिर आइस फ्लावर्स हैं जो आप देख रहे हैं सबसे नीचे ईंटों के बाहर हैं।
यहाँ सबसे नीचे दिख रहे हैं आइस फ्लावर्स या मिसम्ब्रायंथमम्स और उनके ऊपर हैं स्नैपड्रैगन्स या डॉग फ्लावर्स। ये दोनों मैंने बीज से लगाए हैं। ग्लैडियोलस को बल्ब से लगाया है और डेलिया के कुछ पौधे पिछले साल के हैं और कुछ नए। इस प्राइड ऑफ इंडिया के पौधे पर मैंने छोटी-छोटी सजावट की चीज़ें लटकाई हैं। भर गर्मी में ये पौधा गुलाबी फूलों से भर जाता है।
अगर आप चाहते हैं कि आपके garden में या बालकनी या टेरेस में बहुत ज़्यादा और बड़े-बड़े फूल आएं, मतलब कि आप पौधों को उनके पोटेंशियल तक पहुंचा पाएँ, तो मिट्टी बहुत फर्टाइल होनी चाहिए। मैं अपनी मिट्टी में घर में बनी हुई खाद या कंपोस्ट डालती हूँ। कंपोस्ट कैसे बनाते हैं अगर आप जानना चाहते हैं तो इस लिंक पर क्लिक कीजिए। ये video का लिंक मैं अपने video की डिस्क्रिप्शन में भी दूंगी।
इस सामने वाली क्यारी में सबसे ज़्यादा धूप आती है। यहाँ तीन गुलाब के पौधे हैं, एक किन्नू का पेड़ है, एक नींबू का और एक अनार का। अनार, नींबू और किन्नू की छटाई मैंने सही टाइम पर कर दी थी। अगर आप भी चाहते हैं कि आपके घर के नींबू के पौधे में बहुत सारे नींबू आए तो ऊपर जो video का लिंक आ रहा है उसे क्लिक कीजिए। यहाँ से ऊपर देखेंगे तो वो मेरा हर्ब garden है, उसके टूर की video का लिंक आपको ऊपर दिखेगा। यहाँ बर्ड फीडर्स भी लगे हैं, ध्यान से सुनिए, चिड़ियों की आवाज़ें आएंगी। मैंने सोचा कि ऊपर से garden का व्यू देती हूँ अब आपको। वो सामने वाला हिस्सा झूले के पीछे मेरा वेजिटेबल पैच है, और अगर आपके पास लॉन है और घास को हरा भरा रखना है तो उसे इस तरह से डीपली पानी दीजिए। इन स्प्रिंकलर्स की मदद से भी दे सकते हैं। ये किन्नू का पेड़ है जो ऊपर से आपको हरा भरा दिखाई दे रहा है। ये garden की एक और क्यारी है जिसमें सबसे नीचे लगे हैं डेजी, फिर स्टॉक फ्लावर्स और उसके ऊपर लगे हैं बहुत बड़े-बड़े और खूबसूरत डेलियाज। वेजिटेबल पैच की शुरुआत में रुद्राक्ष का पौधा है, पीछे केले के पौधे हैं। इस साल हमने घर के केले खाए थे, आपको अभी दिखाऊंगी। यहाँ धनिया है, पालक है, ज़मीन में प्याज है, ये कड़ी पत्ता है, टमाटर के बहुत से पौधे हैं। ये पौधा छोटा है, इस तरह की रिंग्स में मैं टमाटर लगाती हूँ।
पास में ही बड़े पौधे भी हैं, आपको अभी टमाटर दिखाई देंगे। वो देखिए, वेजिटेबल पैच के साइड्स पे हर जगह आपको मैरीगोल्ड या गेंदे के पौधे देखेंगे, क्योंकि वो नेचुरल पेस्ट रिपेलेंट हैं, कीट पतंगों को दूर भगाते हैं। यहाँ रस्सियाँ बांधी हैं ताकि क्यूकम्बर या खीरे के पौधों को इनके ऊपर चढ़ा सकें हम। यहाँ कुछ हर्ब्स भी उगे हैं, जैसे कि ये हरी इलायची का पौधा है। और अरे ये क्या, ये देखिए हमारा केले का हार्वेस्ट, मैंने कहा था ना। अब एक स्पेशल टिप, अगर आप अपने पौधों में ज़्यादा से ज़्यादा फूल उगाना चाहते हैं तो पुराने गले हुए या सड़े हुए फूलों को पौधों से अलग कीजिए, काट दीजिए, जिसे डेड हेडिंग भी कहते हैं।
अगर घर में, बालकनी में या garden में कोई ऐसी क्यारी है जिसमें बिल्कुल धूप नहीं आती तो प्लीज़ सर्दियों में ये फूल ज़रूर लगाइए। इनका नाम सिनरेरियाज है। देखिए, इनफैक्ट ये धूप में ढल जाते हैं, इनका रंग फीका पड़ जाता है और छाया के अंदर ये इसी तरह से ब्राइट रहते हैं और बहुत दिनों तक खिले रहते हैं। कुछ सकलेंट्स हैं, इम्पेशेंस है, पेटूनिया है, डबल भी है, सिंगल भी है, साइक्लामेन है, बहुत सारे flowers हैं, कार्नेशंस हैं यहाँ इस गमले में। इसे मैंने रस्सी के साथ ऐसे बांधा है। यहाँ पे भी कुछ प्रिमरोज हैं और इधर बास्केट्स में ज़्यादातर पेटूनियाज हैं।
ये पाम्स वाली क्यारी है, garden की लास्ट क्यारी। यहाँ सबसे नीचे पैंजीज हैं और एक नागपुर ऑरेंज का पौधा है जिसे विहान ने बहुत शौक से लगवाया है। यहाँ बन्नी पर जेरेनियम्स हैं, नीचे जो है वो डाहलियाज या डेलियाज लगे हैं और फिर कुछ और जेरेनियम्स। और ये दिखाना तो मैं भूल ही गई, देखिए यहाँ मॉन्स्टेरा का एक नया पत्ता आया है, कितना प्यारा लग रहा है। इसी क्यारी में यहाँ नारंगी का पौधा है जो कि इस वक्त भरा हुआ है नारंगी से। आपको जानना है कि नारंगी से केक कैसे बना सकते हैं तो ऊपर एक लिंक आ रहा है, उस पर क्लिक कीजिए। यहाँ मैं पौध तैयार करती हूँ और कुछ एक्स्ट्रा पौधे भी रखे हुए होते हैं। सुबह सुबह मेरे garden में मुझे बिना चप्पल के चलना बहुत पसंद है, यकीन मानिए बहुत अच्छा लगता है।
मैं आपसे ये कहना चाहती हूँ कि आपके अच्छे अच्छे कमेंट्स पढ़ के मुझे बहुत मज़ा आता है और आपके सवालों के भी जवाब मैं देती हूँ। हमेशा एक एक कमेंट का रिप्लाई मैं ज़रूर करती हूँ। तो अपने कमेंट्स जो हैं उन्हें हमेशा लिखिए, क्योंकि वो एक तरीका है जिससे आप और मैं टच में रह सकते हैं।
घर के बाकी हिस्सों के टूर के लिए इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक्स, कमेंट्स और शेयर्स के साथ सफल बनाइए। और हाँ, आपको याद दिलाना था कि मार्च-अप्रैल के टाइम पे गमलों में हल्दी उगाई जा सकती है। चैनल पर वीडियो डाल चुकी हूँ और आप में से बहुत से लोगों ने बहुत सारे प्यारे प्यारे कमेंट्स भी लिखे हैं उस वीडियो के नीचे। आप सबके लिए बिग शाउट आउट, धन्यवाद, बहुत आभारी हूँ मैं इस प्यार के लिए। अपना बहुत सारा ध्यान रखिए और जल्द ही मिलूंगी आपको मैं अपने अगले वीडियो में।